आयोध्या राम मंदर विवाद के मुख्य पक्षकार हाश्यमंसारी नहीं रहे 96 साल के उमर में हाश्यमंसारी ने आयोध्या में आखरी सांस ली हाश्यमंसारी 1949 से इस केस को लड़ा है थे 1921 में पैदा हुए हाश्य मंसारी ने 1949 में पहली बार इस मामले में एक मुकदमा दर्श करवाया था जब विवाद इंधाचे के बीतर कथित रूप से मूर्तिया रखी गई थी 1961 में सुन्नी वक्ट बोड ने इस मामले में जब केस किया तब हाश्य मंसारी एक और पैरुकार बने 1975 में इमर्जन्सी के दौरान वो करीब आठ महिने जेल में भी रहे वो काफी समय से बीमार चल रहे थे वो चाहते थे कि उनके जीवित रहते राम मंदर विवाद पर कोई फैसला हो जाए